नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में एडजेक्टिव की जो सेकंड वीडियो है उसको स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके अंदर हम Numeral Adjective को जानेंगे। और इससे पहले हमने प्रॉपर एडजेक्टिव को कंप्लीट कर लिया है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनको भी हमने सोल्व किया है। अगर वो पहले पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर आप देख सकते हैं। English Grammar करके एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जाकर आसानी से वहां पर तमाम वीडियो को देख सकते हैं जो अब तक करवा दी गई हैं, जिसमें प्रोनाउन कंप्लीट हो चुका है, English Grammar का बेसिक कंप्लीट हो चुका है। अब एडजेक्टिव को हम डिटेल से कर रहे हैं और एडजेक्टिव की डिटेल में ये पार्ट टू वाली वीडियो है। अब स्टार्ट करते हैं। आज हम इंट्रोडक्शन में, जैसे कि हमारी हमेशा शुरुआत रहती है कि एडजेक्टिव क्या होती है वही हम जानते हैं। देखिए, an adjective is a word used to qualify a noun और प्रोनाउन, यानी कि एडजेक्टिव वो एक शब्द है जो किसी Noun या फिर प्रोनाउन की विशेषता बताता है। सिंपल भाषा में अगर बात करूं तो जैसे आपने व्याकरण के अंदर, हिंदी व्याकरण के अंदर सुना होगा विशेषण। विशेषण क्या करता है? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है। सेम हम अगर इंग्लिश में कन्वर्ट उसको कर लें तो वही होता है, एडजेक्टिव होता है विशेषण ही। तो एडजेक्टिव जो है वो Noun, Noun क्या होता है यहाँ पर संज्ञा, ये संज्ञा होती है, और प्रोनाउन ये क्या होता है, ये होता है सर्वनाम। तो सेम ही बात आ जाती है, ये विशेषण है, ठीक है। तो विशेषण यानी कि एडजेक्टिव जो Noun और प्रोनाउन की विशेषता बताता है। क्लियर। फिर हमने देखा था कि ये सर कितने टाइप के होते हैं, और मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर एक चार्ट भी बनाया था कि ये इसके टाइप यहाँ पर हमारे सामने लिखे हुए हैं। प्रॉपर एडजेक्टिव ये हम कंप्लीट कर चुके हैं, और आज जो है हम Numeral Adjective करेंगे और हर एक का पार्ट जो है उसकी एक अलग से वीडियो में हम उनको डिस्कस करेंगे, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हम करने वाले हैं, ताकि आपको किसी भी किसी भी टॉपिक के अंदर या फिर कहीं किसी भी टाइप के अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। क्लियर। और जो बच जाएगा उसको हम मिसलेनियस के अंदर कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने Numeral Adjective को। न्यूमरल, अगर आप इस नम, इस नाम को अगर ध्यान से पढ़ें, न्यूमरल यानी ये बना है नंबर, नंबर, ठीक है। तो नंबर कौन से होते हैं? One two three, second first third, इस तरीके के। तो Numeral Adjective में जो हमारे सामने दो टाइप के नंबर निकल के आते हैं, फर्स्ट होता है कार्डिनल और सेकंड होता है ऑर्डिनल। कार्डिनल बोले तो वन, आप इसको ऐसे वर्डिंग में भी लिख सकते हो और ऐसे आपके सामने न्यूमेरिकल उसके अंदर भी लिखा हुआ है। टू, टी डब्ल्यू ओ लिखा आपने, फिर एक नंबर से मेरे सिस्टम में लिख दिया आपने टू। तो आप इसको किसी भी टाइप में लिखे वो कार्डिनल एडजेक्टिव में ही जाएगा। ऑर्डिनल का क्या मतलब होता है? जो ऑर्डर बताते हैं, ऑर्डर बताते हैं। ऑर्डर बताने का यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड। जैसे आपने क्रिकेट में देखा होगा ना कि फर्स्ट नंबर पे कौन जाएगा, सेकंड नंबर पे कौन जाएगा, थर्ड नंबर पे कौन जाएगा, तो ऑर्डर बताने वाले, तो इस तरीके के हो जाए। तो ऑर्डिनल हो गए जो ऑर्डर बताते हैं, इसमें आपके सामने लिखा हुआ फर्स्ट, चाहे आप ऐसे लिख सकते हैं या फिर आपके सामने ऐसे भी लिखा हुआ आ सकता है, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं। सेकंड ये लिखा हुआ है और इस तरीके से, तो मैंने दोनों ही तरीके से आपको लिखा हुआ है। ये आगे की जो डॉट डॉट लाइन लिखी हुई है इसका मतलब है कि भैया ये सिर्फ फोर तक ही नहीं है, ये सब चीज़ें चलती रहेंगी। जैसे फाइव आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, तो सेम ऐसे ही होगा। क्लियर? अब एक एग्जाम्पल हम कर लेते हैं। एग्जाम्पल लिखा हुआ है कि Virat has booked the thirty first rooms in our hotel. अब यहां पर इस सेंटेंस को अगर हमें करना है तो इस सेंटेंस को हम ब्रेक कर लेते हैं। खैर ब्रेक करने से पहले एक छोटी सी चीज और कर लेते हैं। देखिए इस कॉन्सेप्ट पे जाना है, इस एग्जाम्पल को हमें करना है, तो इस एग्जाम्पल को करने से पहले दो क्वेश्चन हमें करने होंगे। दो क्वेश्चन है कि आई सॉ हर फर्स्ट और this is my first salary. इन दोनों एग्जाम्पल को एक बार समझ लेते हैं, फिर इस एग्जाम्पल के ऊपर आएंगे। देखो जरा, आई सॉ हर फर्स्ट, यहां पर अगर इस सेंटेंस को मैं ब्रेक करने की बात करूं तो आई जो है यहां पर जो हो जाएगा ये होगा सब्जेक्ट। सो ये क्या होगी हमारे सामने, ये होगी verb. I saw her, I saw her, मैंने उसे देखा, मैंने उसे देखा, तो ये देखने का एक तरीके से रिसीवर हो गया देखने का, तो ये हो गया object. I saw her first, मैंने उसे देखा पहले। भाई ये फर्स्ट किसको क्वालिफाई कर रहा है, ये फर्स्ट क्वालिफाई कर रहा है इस सो को, इस सो को क्वालिफाई कर रहा है। तो ये फर्स्ट क्या बनेगा भाई, यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये वर्ब है और एक ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई कर दे, जो वर्ब के बारे में बता दे, जो वर्ब की विशेषता बता दे, तो उसको कहेंगे हम एडवर्ब। तो ये फर्स्ट जो है यहां पर ये बन जाएगा एडवर्ब। क्लियर? अब इस सेंटेंस पे आओ जरा। इस सेंटेंस में लिखा हुआ है this is my first salary, तो this is my first salary, तो दिस यहां पर हो जाएगा आपके सामने सब्जेक्ट, is यहां पर मेन वर्ब है, लिंकिंग वर्ब का काम कर रही है। This is my first salary, ये जो सैलरी है ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ये क्या है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, Noun है ये, ठीक है, Noun है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना हुआ है और इज जो है आपको पता है कि यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रहा है, तो इसलिए लिंकिंग वर्ब और लिंकिंग वर्ब के बाद क्या आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। ये मैंने आपको फर्स्ट वीडियो के अंदर बताया था जब हमने जो English Grammar की बेसिक हमने स्टार्ट की थी वहां पर। खैर अब यहां पर आते हैं, ये जो फर्स्ट लिखा हुआ है इस सैलरी के बारे में बता रहा है और ये माई जो है वो भी इस सैलरी के बारे में ही बता रहा है कि भैया ये सैलरी जो है वो पहली है और साथ ही साथ वो मेरी है। तो दो चीजें बताई हैं। तो ये this is my first salary, ये जो माई है ये एक एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव में भी ये पोसेसिव एडजेक्टिव है। खैर ये पोसेसिव एडजेक्टिव भी आएगा धीरे धीरे, अभी Numeral Adjective है, Numeral Adjective के बाद जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, पोसेसिव, ये सारी चीज़ें हमारे सामने आएंगी, उनको वहाँ पे भी करेंगे। इवन मैं कहूँ कि Numeral Adjective के बाद अगला जो एडजेक्टिव का टाइप आएगा वो पोसेसिव एडजेक्टिव ही आने वाला है।
ओके, तो यहां पर आपके सामने जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है माई। माई जो है वो एक पोसेसिव एडजेक्टिव है, अधिकार जताने वाला। पोसेसिव का मतलब होता है अधिकार जताना। अब यहां पर फर्स्ट, ये जो फर्स्ट है वो इस सैलरी के बारे में बता रहा है, तो सैलरी जो है वो एक Noun है और जो एक वर्ड Noun के बारे में बता दे वो क्या होगा, एडजेक्टिव होगा, तो ये एडजेक्टिव है। ओके, तब ये ताम झाम मैंने ये दो जो सेंटेंस हैं वो ये क्यों कराए हैं, उसके पीछे रीजन है। उसके पीछे रीजन क्या है कि आपने देखा जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कराया था ऑर्डिनल और कार्डिनल, तो ऑर्डिनल में अगर आप देखते हैं तो ये फर्स्ट यहां पर लिखा हुआ है, ये फर्स्ट यहां पर लिखा हुआ है, और मैंने आपको बताया कि ये जो है वो एक ऑर्डिनल एडजेक्टिव है। तो ये फर्स्ट यहां पर भी लिखा हुआ है और ये फर्स्ट यहां पर भी लिखा हुआ है। यहां पर मैं इसको एडजेक्टिव बोल रहा हूं, लेकिन यहां पर मैंने इसको एडवर्ब बता दिया। तो ये पूरा तामझाम कराने के पीछे मकसद ये था कि एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर सकता है। यहां पर ये एडवर्ब बना है, यहां पर ये एडजेक्टिव बना है। क्लियर हुआ यहां पर? अब इस सेंटेंस के ऊपर आते हैं, तो देखिए जरा, Virat has booked the first, Virat has booked the thirty first rooms in our hotel. अब यहां पर इस सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करें तो हैज जो है वो हो जाती है हेल्पिंग वर्ब, बुक्ड ये हो जाएगी आपके सामने मेन वर्ब, और ये बुक करने का काम किया किसने, विराट ने, तो विराट हो जाएगा आपके सामने सब्जेक्ट। बुक्ड What, क्या बुक कर लिया, बुक कर लिया भाई रूम्स, तो रूम्स हो जाएगा आपके सामने इस बुक वर्ब, वर्ब का ऑब्जेक्ट। यहां पर ऑफ जो है वो Preposition है और होटल जो है वो इस Preposition का ऑब्जेक्ट है। क्लियर? और आर जो है इसके ऊपर अधिकार जताने वाला फिर से एक पोसेसिव एडजेक्टिव यहां पर मैंने लगा रखा है। क्लियर हुआ यहां पर? ये सेंटेंस हो गया यहां पर, और ये दा जो है वो एक आर्टिकल है। अब यहां पर हमारे सामने ये थर्टी और ये फर्स्ट ये रह जाता है। अब एक सिंपल सा इसका एक रूल चलता है। रूल ये है, रूल ये है, मैं रूल लिख के भी दे देता हूं यहां पर आपके सामने आ भी जाएगा। ये देखिए, जब भी कार्डिनल और ऑर्डिनल एडजेक्टिव एक साथ आते हैं तो ऑर्डिनल जो है वो पहले आएगा फिर कार्डिनल आएगा, ये रूल चलेगा। ठीक है, अब ये रूल बना क्यों, इसके पीछे भी मैं आपको एक लॉजिक, एक एक्सप्लेनेशन भी दूंगा, बट इसको समझो जरा। अगर आपने इस थर्टी और फर्स्ट को कहा कि सर हम इसको ऑर्डिनल को पहले लेके क्यों आए, क्या ये ऐसे रखने में दिक्कत क्या है, तो यहां पर जो बच्चे के डाउट बनते हैं, बच्चे के डाउट आते हैं कि सर आपने इस, इसकी हिंदी क्या की, तो यहां पर इसकी हिंदी काफी सारे बच्चे एक तो ये करेंगे कि 31 रूम कर लिए, 31 रूम्स बुक कर लिए, यानी 31 रूम बुक कर लिए। अब 31 रूम बुक कर लिए तो 31 का तो 31 थोड़ा ना लिखेंगे, वो तो 31 रूम्स लिखे जाएंगे, तो थर्टी फर्स्ट, 31 रूम्स लिखे जाएंगे, तो फर्स्ट की जगह पे तो 1 आना था। कोई बच्चा ये बोलेगा कि 31 सर किसका मतलब होगा 31वां कमरा, 31वां कमरा। तो अच्छा, अगर आपने माना 31वां कमरा अगर आप बोल रहे हो 31, तो 31वें कमरे में यहां तो रूम्स की जगह पे रूम होना चाहिए, तो ये एस क्यों आ रहा है? क्लियर हुआ? तो 31 नंबर अगर आप कहें कि 31वां नंबर है तो वो भी गलत है। आप कहेंगे कि सर 31 नंबर कमरा रूम बुक किया होगा तो न, थर्टी, थर्टी वन नंबर कमरा नंबर बुक किया होगा, तो 31 नंबर आप बोलेंगे ना, 31 नंबर आप बोलेंगे, आप 31 थोड़ा ना बोलेंगे। तो 31वां रूम अगर आपको बोलना होता तो आप ये रूम्स क्यों लगाते? अब काफी सारे बच्चे बोलेंगे सर ये रूम्स का एस हटा देते हैं ना तब तो सही हो जाएगा। तो फिर यही बात होगी ना, ये पूरा सेंटेंस ही काट दो, इस सेंटेंस को काट के लिख दो Virat is a good player, तो यही लिख दो। भाई समझो, एग्जामिनर आपसे क्या जानना चाह रहा है? वो एग्जामिनर आपसे जानना चाह रहा है कि आपको पता है कि नहीं पता है कि जब ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आते हैं तो इनकी सीक्वेंस क्या होती है, कि भैया पहले ओ आएगा फिर सी आएगा, ओ सी, ओ जी सुनो जी, ओ सी, ये वाला कॉन्सेप्ट चलेगा, ये वाला सीक्वेंस चलेगा भैया। तो यहां पर जब भी ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आते हैं तो ऑर्डिनल पहले आएगा, यानी ऑर्डर पहले दिया जाएगा, फिर कार्डिनल आएगा, इसको ध्यान रखना। तो यहां पर ये जो 30 और ये फर्स्ट है, इनको एक तरीके की स्विच करने की जरूरत है कि यहां पर जो है वो फर्स्ट आएगा, यहां पर जो फर्स्ट आएगा और यहां पर जो है वो 30 आएगा। एक्चुअल में इसका मतलब क्या है कि Virat has booked first 30 rooms. भाई कोई होटल है, कोई होटल है, इस होटल के अंदर विराट ने पहले 30 कमरे बुक कर लिए, पहले 30 कमरे बुक कर लिए। अगर ये फर्स्ट ना लिखा होता, फर्स्ट ना लिखा होता तो विराट हैज बुक्ड 30 रूम्स, भैया वो कोई भी रूम हो सकते हैं, जैसे सीक्वेंस वाइज नहीं होंगे, पहला बुक किया होगा, फिर चौथा बुक किया होगा, ऐसे पांचवां बुक किया होगा, फिर दसवां बुक किया होगा, ऐसे 30 कमरे बुक किए होंगे। लेकिन ये फर्स्ट लिखते ही, ये फर्स्ट लिखते ही इसने बताया कि पहले 30 कमरे बुक कर लिए गए हैं, यानी कि जैसे ही एंट्री आप होटल के अंदर करोगे तो पहले ही 30 कमरे होंगे, वो अपने ही हैं, ये बात हो जाती है। अब ये रूल बना क्यों, इसके पीछे आते हैं। अब यहां पर आपने देखा Virat has booked the, Virat has booked the first 30 rooms of our hotel. अब यहां पर ये जो फर्स्ट है, ये जो फर्स्ट है, ये काम क्या कर रहा है एक्चुअल में? ये फर्स्ट और 30, पहले 30 की बात कर लेते हैं, 30 क्या काम कर रहा है। ये रूम जो है ये है एक Noun, ये एक Noun है, और 30 जो है वो एक Noun के पहले लगा हुआ है, ऑब्वियसली ये एक एडजेक्टिव है।
ऑब्वियसली एक एडजेक्टिव है। अब बात करें ये फर्स्ट, ये फर्स्ट क्या कर रहा है? क्या ये फर्स्ट इस रूम को क्वालिफाई कर रहा है या इस 30 को क्वालिफाई कर रहा है? जरा सोचो। ये जो फर्स्ट है वो इस 30 को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहां पर ये एडवर्ब बना हुआ है, ये एडवर्ब बना हुआ है। अब यहां पर इस पूरी चीज को लिखना है आपने कि जब भी, ये तो मैंने आपके सामने लिखा हुआ है कि जब भी कार्डिनल ऑर्डिनल एक साथ आते हैं तो ऑर्डिनल पहले आएगा और फिर उसके बाद कार्डिनल आएगा। क्यों? क्यों होता है? क्योंकि इस केस में ऑर्डिनल एडवर्ब हो जाते हैं कार्डिनल के लिए। ये बात आपको लिखनी है कि भैया जो ऑर्डिनल है, ये ऑर्डिनल जो है वो इस कार्डिनल के लिए एडवर्ब हो जाते हैं, एडवर्ब बन जाते हैं। और एडवर्ब कैसे बन जाते हैं, ये सेंटेंस में हमने जाना। भैया ये पहली चीज मैंने आपको यही सिखाई कि एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है, कि जब भी ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आएंगे, ऑर्डिनल जो है वो इस कार्डिनल के लिए एक तरीके से एडवर्ब का काम करेगा। कैसे करेगा? यहां देखो, अगर आप कहो कि सर ये फर्स्ट जो है वो इस रूम को क्वालिफाई करेगा, तो भैया ये रूम्स क्यों लिखा हुआ है, ये 30 क्यों लिखा हुआ है? ऐसा कभी होगा? ये सब चीजें आप प्लूरल सिंगुलर कर पाओगे इसको? आप फर्स्ट भी बोल रहे हो, उसके बाद प्लूरल भी चीजें लगा रहे हो, ये सब चीजें थोड़ा ना चलेंगी। फिर से समझ लो इस चीज को कि भैया जब भी ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आते हैं तो ऑर्डिनल पहले आएगा, फिर उसके बाद कार्डिनल आएगा। क्यों? क्योंकि इस केस में ऑर्डिनल जो है वो एडवर्ब बन जाती हैं। ये बात आपको लिखनी है। क्लियर? तो ये हुआ आपके सामने Numeral Adjective का फर्स्ट सेंटेंस। आगे अभी आगे और भी चलेंगे, ऐसा नहीं है कि सर खत्म हो गया क्या, अभी तो और भी है। तो चलिए ये तीन सेंटेंस और करते हैं जल्दी से। यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है कि I have solved the the five first question of this exercise. अगर इसको मैं सोल्व करूं तो हैव जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, सोल्ड जो है वो मेन वर्ब है, और ये सोल्व करने का काम किया किसने, इस आई ने किया, तो ये सब्जेक्ट है। सोल्ड, सोल्ड क्या कर दिया भैया, सोल्ड क्या सोल्व कर दिया, क्वेश्चन सोल्व कर दिए। तो क्वेश्चंस क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे, ऑफ Preposition है, और एक्सरसाइज जो है वो इस Preposition का ऑब्जेक्ट है, और दिस क्या काम कर रहा है, दिस इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट इशारा कर रहा है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। वैसे हमने क्लास जो बेसिक की हमने देखी थी या फिर मैंने बेसिक्स की आपको वीडियोस प्रोवाइड करवाई थी, उसके अंदर हमने डिस्कस भी किया था कि एडजेक्टिव कितने टाइप के होते हैं, और हमने वहां पर पहचानना भी सीखा था, दिस, that, these, those, ये सारी चीजें वहां पर हमने की भी थी।
अगर वो क्लास आपने अच्छे से लगाई होंगी तो आज आपको पता चल रहा होगा कि दिस क्या है, दैट क्या है, ये सारी चीजें आप आसानी से पहचान पा रहे होंगे। क्वेश्चन सॉल्व करने को नहीं कह रहा हूं मैं, पहचानने की बात कर रहा हूं। तो वो सारी बेसिक्स करवाना मेरे लिए इसलिए जरूरी था, या फिर इसलिए अब मेरे लिए वो फायदेमंद हो रहा है कि अब वो देख कर आए हैं तो आपको सारी चीजें एकदम बढ़िया से क्लियर हो रही होंगी। अब बात करते हैं ये दा, दा तो आर्टिकल हो गया, ठीक है, ये दा आर्टिकल हो गया। अब बात करते हैं इन दो वर्ड की, फाइव और इस फर्स्ट की। अब वहां पर पीछे जो हमने लिखा था थर्टी फर्स्ट, उसमें तो इकतीसवां कर रहे थे, ये कौन सा हो जाएगा? पांचवा, पांचवा क्वेश्चन। भैया पांचवा क्वेश्चन होता तो उसे फिफ्थ लिखते, फाइव फर्स्ट क्यों लिख रहे हो? तो ये आप कहीं ना कहीं इससे ये समझ नहीं आ रहा कि आपसे एग्जामिनर ये जानने की कोशिश कर रहा है कि भाई कि ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आए तो क्या तुम्हें पता है कि ऑर्डिनल पहले आएगा बाद में कार्डिनल आएगा। और यहाँ पर आपने देखा क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर फर्स्ट फाइव की बात होगी, फर्स्ट फाइव की बात हो रही है, ये फाइव जो है वो इस क्वेश्चंस को क्वालिफाई कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर ये एक एडजेक्टिव बना हुआ है और ये फर्स्ट जो है वो इस फाइव को क्वालिफाई कर रहा है, तो इसलिए एडवर्ब बना हुआ है। क्लियर? तो फिर से जब भी ऑर्डिनल और कार्डिनल एक साथ आएंगे तो ऑर्डिनल जो है वो कार्डिनल के लिए एक तरीके से एडवर्ब का काम करेगा, या फिर कहें कि वो एडवर्ब बन जाएगा, वो कार्डिनल से पहले आएगा। अब अगले सेंटेंस में आते हैं। अगला सेंटेंस लिखा हुआ है आपके सामने कि you are second person who will get this prestigious award, कि भैया तुम सेकंड पर्सन हो जिसको ये बहुत प्रसिद्ध, बहुत एक तरीके से विख्यात होता है ना कि काफी फेमस अवार्ड मिला है। तो यहां पर यू आर, आर जो है यहां पर मेन वर्ब है, पर्सन जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, Noun है, यू जो है वो सब्जेक्ट है, हु जो है वो रिलेटिव प्रोनाउन है, इसको रेफर कर रहा है पर्सन को। Will get ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है। Will get, gate क्या भैया अवार्ड मिला, तो अवार्ड जो है वो ऑब्जेक्ट है वर्ब का। प्रेस्टीजियस ये इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, और दिस, दिस क्या कर रहा है भैया, दिस इस अवार्ड को क्वालिफाई करने वाला एक डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ये भी एक एडजेक्टिव हो गया। क्लियर, इस अवार्ड को क्वालिफाई कर रहा है। अब यहां पर ये सेकंड क्या कर रहा है, ये सेकंड जो इस पर्सन को क्वालिफाई कर रहा है, पर्सन क्या है, Noun है, तो ये, ये क्या बनेगा यहां पर, एडजेक्टिव बनेगा, तो ये एक एडजेक्टिव बना हुआ है। क्लियर? सर इसमें दिक्कत क्या थी भैया, दिक्कत इसमें ये थी कि जो सेकंड है ना, ये ऑर्डर बताने वाले, यानी ये ऑर्डिनल एडजेक्टिव है, तो ऑर्डिनल एडजेक्टिव की एक कहानी है कि ऑर्डिनल से पहले सामान्यतः द आर्टिकल का यूज किया जाता है, ये चीज ध्यान रखनी है। क्यों किया जाता है सर, कोई रीजन? हाँ बेशक रीजन भाई, ये जो ऑर्डिनल होते हैं वो किसी चीज को स्पेसिफिक कर देते हैं, स्पेसिफिक कर देते हैं तो आपको पता है कि ए एन और दा ये आर्टिकल होते हैं, स्पेसिफिक करने के लिए दा और जनरलाइज करने के लिए ए एन का यूज किया जाता है। तो यहां पर स्पेसिफिक कर रहे हैं वो सेकंड पर्सन है, भैया सेकंड पर्सन स्पेसिफिक कर रहे हैं तो इसलिए इस सेकंड से पहले दा आएगा। जैसे होता है ना सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम द आर्टिकल यूज करते हैं, ऐसे ही जो हमारे सामने ऑर्डिनल होते हैं, ऑर्डिनल एडजेक्टिव होते हैं, तो उनसे पहले आप द आर्टिकल ही पाएंगे। जैसे यहां पर देखा दा इस फाइव से फर्स्ट से पहले आया हुआ, उससे पहले आपने फर्स्ट थर्टी, उसमें फर्स्ट से पहले दा आया हुआ, अब यहां पर आया हुआ। क्लियर। अब अगले सेंटेंस में आते हैं, this is my second century in this tournament. अब यहां पर दिस जो है ये सब्जेक्ट है, इज जो है वो मेन वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है, सेंचुरी जो है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, सेकंड इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, और माई भी जो है वो इस सेंचुरी को क्वालिफाई करना ये भी एक एडजेक्टिव है, पोसेसिव एडजेक्टिव है, इन Preposition है, और टूर्नामेंट जो है वो इस Preposition का ऑब्जेक्ट है, और दिस जो है वो इस टूर्नामेंट को एक तरीके से इशारा कर रहा है, तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। क्लियर। सर इसमें क्या दिक्कत है? सर यहाँ पर माई लिखा हुआ है, यहाँ पर माई के बाद यहाँ पर यानी इस सेकंड से पहले हम दा लगा दें क्या? कि नहीं, ये नहीं करना। अब यहाँ पर क्यों नहीं करना, इसका रीजन देखिए, इस सेंटेंस में माई लगाने से पहले ही जो है वो डेफिनेट हो गया है। माई लगाने से ये जो एक तरीके से सेकंड या एक तरीके से कहें कि ये डेफिनेट हो गया है, तो यहाँ पर दा जो है इसकी लगाने की जरूरत नहीं है। तो इस चीज को ध्यान रखना। खैर इस चीज को मैं आपको समझा भी देता हूँ एक नोट के तरीके से कि जहां पर ए एन दा आ जाए तो उनके साथ पोसेसिव एडजेक्टिव नहीं आते। या फिर एक चीज ध्यान रखना, आर्टिकल, पोसेसिव एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव, ये तीन है हमारे सामने, ये तीनों कभी एक साथ नहीं आती हैं। ये तीनों कभी एक साथ नहीं आती का मतलब कि ए माई ये नहीं हो सकता, दा दिस ये नहीं हो सकता, या ए माई दिस ये नहीं हो सकता। क्लियर हुआ? तो ये सारी चीजें आपको लिखनी है, ये लिखी लिखाई आपको मिल भी जाएंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का एक लिंक भी दिया मिलेगा, तो वहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन उससे बेटर ये रहेगा कि ये सारी चीज़ें आप खुद लिखें। आप लिखेंगे तो ये सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद होंगी, क्योंकि खुद के बनाए हुए नोट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से याद रहते हैं, आपको प्रैक्टिस होती है, चीज़ें समझ में आती हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये कंप्लीट कॉन्सेप्ट जो Numeral Adjective का वो समझ में आ गया होगा, ऑर्डिनल कार्डिनल से रिलेटेड और कहाँ दा आर्टिकल लगाया जाता है। तो अगले कॉन्सेप्ट में हम मिलेंगे जिसमें हम पोसेसिव एडजेक्टिव करने वाले हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.